तो दोस्तों जो आपको पीछे दिख रहा है वह है मेंगेट इंट्रेस गेंट ही होगे आपका अगर आप जब आप आप आएगा तो इहीं साब का इंट्री होगा कि अबुए है तो दोस्तो विल्काम बैक टू आप न्यू ब्लॉग तो आज आए हम ताजी का स्टेडिया हम गुमने तो आई आपको में दिखाते हैं दोस्तों अभी हम अस्टेडियम के पीच पर आ गया है यहीं पीच है निसके बीच में भी हैं तो दोस्तों जो आपको पीचे दिख रहा है वह है में गेट इंट्रेस गेट ही होगे आपका अगर आप जब शडियम बन जाएगा तो आप आईएगा तो यहीं सापका इंट्री होगा और पार्किंग आपका उस साइड था जो किलिप हम दे देंगे देख लीजेगा और आपको हम अभी ड्रोन शॉर्ट दिखाते हैं यहां का तो वीडियो ड्रोन शॉर्ट देखकर आप वीडियो को जरूर लाइक करें और मैं चैनल को सब्सक्राइब करें क्यूंकि इससे ड्यम में कोई अभी तक यूट्यूबर ऐसा नहीं है कि यह सब्सक्राइब जरू तो दोस्तों तो आपका इंट्रेस्ट हो गया और अभी हम आये हैं जोहां पर मैच होगा किर्केट मैच वहां का आपका हम फिल्ड दिखाते कितना बड़ा अस्टेडियम है यहां का और इसे शड़ी में 45,000 लोग बैठ सकेंगे और यह बिहार का एकलोता शड़ीयम है जो कि राजगीर में बन रहा है और उजवर्दस शड़ीयम है यही रहा आपका फिल् भरक बंकर कर लोग दिखाते हैं क्या यह и बहुत जल्द पहला जो इंटेशनल मंत्रीस ची ने बोला है कि पहला बल्ल कंपको पाकिस्तान हो चाहे किसी का भी हो तो यहां इस स्टेडिया में होगा तो और इस वीडियो में बने रहे हैं आपको हम बहुत सारा क्लिप दिखाते हैं और ड्रोन सब्सक्राइब अच्छा लगाओ तो लाइक करें जरूर से ठीक है थाइंको और देखिए का दिखा रहे आपको हूँड अश्थ है आपको अजिए सारा दिख्राइं जो हो जाएगा फुटबॉल का हो जाएगा टेबल टेनिस हो जाएगा और एक तरह का खेल का पिछे आपको जितना दिख रहा है उसमें अगर बारीश होता है तो इस एड़ीए मैं ऐसा जवर्दस टेक्निक लगाया गया है कि अगर बारीश हुआ तो आदा घंटा के अंदर ही अंदर मैच वापस अस्टार्ट हो सकता है पानी सुख जाएगा सारा इस एड़ीयम में ऐसा मोटर लगाया गया पूरे शेडियम में क कि बारीश का पानी यहां पर जम नहीं सकता है सारा सोख लेगा और अस्टेडियम में मैच बहुत जल्दी अशार करने का इसमें सुभीदा है इसलिए सबसे टॉप लेवल पर बिहार में ऐसा शेडियम बन रहा है तो दोस्तों अब यहां से निकलने का टाइम हो गया है तो अब घर जाता है क्योंकि बस इतना ही था शडियम में बताने के लिए बागी आपको दिरे दिरे वीडियो में आपको मिलते रहेगा लेटेश न्यूज